नवस्ते बच्चो, हम पूर्वु ज्ञान में दस्वीक अक्षा के वार्षिक परिक्षा के प्रश्ण बत्र नमुना के बारे में जानकारी ली है दस्वीक अक्षा के वार्षिक परिक्षा ये पेंत ग्लास की संबन्दी चिनाट बाटे अनिमल एज्जम मॉल्ड पैपर बुदेंची मालमू दाटलों फर्स्ट रोमन अन्टै ब्यागर नामस्यावु पिलिंद ब्लाइंज ए विधंगा इस्तारू अनेट बाटे दे पेंत ग्लास पूर्वक निया अनटे प्रीवियस क् आज की कक्षा में आईए आज हम पाट छे अंतरास्टी स्तर पर हिंदी इस पाट के बारे में जांकारी लेगे दस्वी कक्षा है बच्चों आप अपने हिंदी पाटे पुस्तर निकालिये और पुरुष्ट सेंख्या 30 पुरुष्ट सेंख्या 30 निकालिये अंतरास्टी स् इसकी मानी क्या है अंतरास्टी याने नेशनल, इंटरनेशनल, अंतर जातीय परंगा, हिंदी अपको प्रामुखे था हिंदी, अनेट मेटे दी रोज मरमी लेसे लोग तो इसको बुद ना, बच्चों जब हम भारत में पैदा होते हैं याने, हम भारत देश में जन्म लेते ह तो हमें, हमें अपने सर्कार के जरीये से तीन भाशाएं सीखनी पड़ती है, भाशा इसकी मानी क्या है, भाशा किसे कहते है, जो हम अपनी मन की भावों को एक दूसरे तक पहुंचाने, के शब्ध को भाशा कहते है हम तीन भाषा उनकी जानकारी ले रही है या आलग अलग होने पर चार भाषा उनकी जानकारी लेना पड़ता है और हिंदी इसके साथ ही हम अंग्रेजी की जानकारी भी यहां लेना पड़ेगा तो बच्चो हम भाषा याने भाषा प्रिसे घालते है भाषा मने यहां एक मुवी कला आं रही होता लेन्गवेज्च भाषा मने लेन्गवेज़ लेन्गवेज लेना इन्टे हमाँ? लैंग्मेशंटे एंटे? मीनिंगेंट लैंग्मेशंटे? मनमनसलों उन्नट्वंटी भावालनी मनमु यदुटि मालडकी विक्तपच्चेट्वंटी आ पदाल एवेते उन्टायो? समसार में जोबी रहत है याने पसु पक्षी और जानवर याने हम्ट याने आदमी मनुष उनकी अपनी अपनी भाशा होती है मनक्ति प्रकुरुत रहों उन्ना अट्वंटी प्रत्ती जीवित अतर्मेंची इवें human beings पसु पक्षा दुलू तरवाथा animals अन्टे animals अंटे जन्तु उलकी तरवाथा मनुष्यल कर्माटा मनक्ति अपने हिंदी प्रुष्ट सेंख्या तीस पसु पक्षियों की भाशा होती है यहां आपको पहला हाँ किस तरह दिया पसु पक्षियों की भाशा होती है और एक कवा होता है और उसे जहां पर उसे खाने के लिए कुस दाने दिखाई दे रहे तो उसके साथियों को काव काव कर फुकार कर बुलाता है तो बोलना ये रेक खव्ड भाशा है वह जिस तरह है यह संकित देता है तो उदर माले और धुसरे खव्ड को संकित करते है कि इसके दूसरे ने पूर के संकित उसकी मानी उनलोगाँ को मालो होती है तो चेप्पेदे एंट नम्मा भाषा भाषा नटे मनम असलो हुननाट वटी फीलिस नी वेरेवाल लगा कि मनमो चेप्पेद वटी दानने मनम भाषा नटा पर एज उनको लोगा काकी मनमो बैटन वुकल गाने सम्धिक यह दनना अन्रम्मेत्ट कोल गाने पड़ेशा मम कुड़ों कातोच चिन्दी चूसिंदी अपड़ेक्प बोल्ड अननम उन्दी सो रेंचेसनी तनन वककटे थीरकुणन तनतो उनननाट वाण्डि तनन फ्रेंच्नी अन्माट प्रेंच्नी अन्माट पसुपक्षीयों कीवि भाशा पसुपक्षादुलकी उस्षा नादस्वरान्य पसुपक्षादुलकी इसका मतरफ वे एक दूसरेका आशेक बहु कोबी समस लेते हे दिन्यों का धुमेंट आटे बकड़न पड़ों वल्लेई चप्पराउं कुँँटुनारों वकड़ने पर फीलिंग्स निया इदितर वालन मैट्ट अलाम अधुन जेसकोंदे वालों मैट्टि आवं अंडेस्टेणिंग अनले यह उन्टुन्दी यह चुप्तु गड़ों यहां बात्तों है की पस्टिपक्षियों की मनिशों जैसी सुनिकसित भाशा नहीं उत्ती मनुष्वे यह उन्टिपक्षियों जीस तरह होती है वापसु पक्षाधियों के लिए उत्तना सुविष्या याने सरय ने पर फद्धति रों सर्गार्धन जेसकों नेट्विटावों बात्तों जीस जीस तरह कुछ भी यह बोलना या ना बोलना उसे कुछ भी समझ में नहीं होता है यह जो अपने दिन में आता है है वो बहाँ बखलेता है चोन्नमा इकड़े लैंगमेज नेट्वने माठ्ट कोच्छ नेटलेगे चदू कुन नेट्वने वेक्तिलों चाला चक्टका अन्माटकर पड़की रेस्पेक्ट इस्तू उन्ने ट्वनेटि सिच्चुएशन बट्ये माठ्ट चुप्तू इंटर सीदी साधी आवाज और क्रियावोंसे अपने भाव वेक्त कर सकते हैं येर अपने सीदी साधी वड़ु स्ट्राइट गान माट एं चेस्टतर अरंटे मलु वाणय कमर्स्रों उननाट माट पेरीस ए वकल्लों कड़ एं चेस्कुन तरू खरियावोंसे पनुल ध्वारा, ध्वरुल ध्वारा, वकल्लोंकल पाम्स स्ल्च पुन तू अन्टे सौं चेस्टू, वकल्लोंकल सैंकेतन चेस्टू मुड वोंठृु बढ़ी, आसानिसे खुशी, भय, चेतामनी, अमंत्रन, रेसि कैई भावना ये दर्शा सक्ते है वेंचस्ते हैंटा, आसानिसे चाला इस दिगा खुशी, आनंदंगा उन्न पुड़ु आसानिसे खुशी माने संतोषिव, हैपिनेस, हैपिनेस, हैपिनोवन अप्ड़ एविध हुगा माट्राडाली, एविध मेनेट मेंटी सोच्छेयाली, तरवात्ता, भय, मालगीर देन्न उन्च अन्न आपद कलूत उन्न अप्डु, एवर्गुंच माट्वार कुणके अप् प्रकृती वैपरिच्छ, थेराथ तनल नेष्ट, उन्ड़कुन्टा, पडिकोट, लेजा यवर नाम, एटगाल यवर नाऊचेस, तनल उन्पुरी पट्टिच्छ, पुथू उन्ड़दम, सुलेन्टि, एलेक्टरन मड़ा, आमंत्राड़् जैसिका इखावनाय दर्शा सकसे आमंत्रट इन्दा को चीप्टनेंट वोका काकी तन्न दिनेटमेंटे अन्नमेत्गुलों पोसन मेरेवाड़ादी कोड़ एंजसे चुपकुना मों पिलुस्तुन्दी आमंत्री सुन्दी एंट इमिटेशनल वड़ आहानिस्कुन्दी यह चुपकुना किसी पक्षी द्वारा की यह संकेत अंगी पक्षी भी पहजान सकते हैं वोका पक्षी की चल्सिन अट्वटी संकेतमों मिगलेटमन पक्षुरु कोड़ वाड़ नी अर्धन चेसकुन्दा आईया ने पड़दी भाषक की उन्नाट्वण इम्पोर्टेस गुनिंच मनंक आवजउन पड़ ने अट्वण इद्वण इदानन की परैवजउन इदानन की परैवजउन शब्द क्या है अन्गड़ परैवजउन शब्द नहीं किसी प्राणी के अनोक्की विसेशता, किसी प्राणी अनोकी विसेशता? इधने वहलुन चेशटा, इamous अजुली काली ओने अण्टे आ वर्ष ने संतोशंतो आस्वा दिस्तुन्दी दर्मत मेंडग अण्टे कप्पलू वट्यको बोईस अन्टे टत्तर ने वटे सौंड अवी अवी सौंड चेस्तों उन्टै रेली सीदेलो जिल्ली अटे क्रिकेट्स अन्टा अवी जी अन्ट्वाण्टी सौंड नर्मटग किर्र अन्ट्वाण्ट चेस्तों टै सो इल्ला भाष अन्ट्वाण्टी पसु पक्षा दुरिवी वकोदानिके वकट्टे इता लो न्ट्वाण्टि दान्ने वेक्त परुस्तू मुंत यहन जट्टे कर नणड़ा उद्देश प्रिवेस लोग पत्र लेखन के पारे में जानकारी देना लेटर से भी धांगा रास्तामों वाटेपकर रूल्स गुरिंचे बनांक इकड़ चपड़ान वाटा उनके लेकंस्रुजन के विकास के साथ उन्हें अंतर रास्टिस्तर पर हिंदी का महात्रु बताना है सो आप पत्र लेखन रासेटमां ती दन्हें तो पार्टो अंतर रास्टिस्तर इन्हें इंटर्नेशनल पर्पस गा हिंदीयों का विसिस्तरता हिंदीयों का इंपोर्टन सेंथी अने तेनी जेरिम कड़ा मैं की पार्टमें बटन के मुख्या उद्देशिमां चेक्पेस नड आपको कहानी ये गध्धी की कुछ अंस है यहां पर यहां बताया जाता है कि पत्र गध्धी की एक प्रमुख विधा है लेटर राइटिंग अने ट्वेंटी दी पत्र की एक प्रमुख विधा आंट्यों का टाइप ओफ मेतल नमता अंटे गध्यभाग मलों लेटर शेक के अपने विषे से जुड़ा पत्र पाकर पत्र पाने वाले के नाम रित्ता है इसमे एक मित्र अपने दूसरे मित्र को लिध्त भूख विधा के बारे मेन बता रहा है मन के दना 25 ंटमी विष्या लानवटा मर मे जस्तम आनवा एकका प्रॉपित नीम produits पशबग तग सो माना फ्रेंड्स कोड़ अधी शेर शेस नाट लेते हैं चेप्पी नाट लेते हैं मालुपड़ दानी चाला चक्तागा इजी गा नेश्कुम्तागों पदानेट में टूद्टेशं तो इकड़ माला की पाठम लोग वका फ्रेंडन माता एक दोस्त एक मित्र और अपने मित्र को अपने दूसरे मित्र को पत्र लेखन के बार में और पत्र लेखन के साथ साथ और वहां हिंदी की प्रामुख्यता के बार में बताने के लिए यहां कहा रहा है हिंदी की प्रामुख् जो भी आपने पाट की पूस्तक में विशयप्रमिष दिया गया है दियान से पढ़ना याओ इने इंट्रस्ट दा सहग मार रही है दिया गया है तो उसे तो आप पाट विशय पाइद से पड़िए, जी शब्द के अर्द समझ में आय की ऑसी नीचे रेखा की इश्यें आप जब फी प्राड ठोड और प्रड़ रहे हैं, आपको कठी शब्द जो कठी शब्द richdheiten चीर नमारू में वाहे हैं उसके अर्द्ध के बारे में आप जानकारी कीजिए और उसका अर्द्ध शब्द कोश में ढूंड़िए समझ में आने वाले हम शुब होता चांत तो समुह में आध्यापक से चचार कीजिए अगर कोई विशे आपको समझ में नहीं आयेगा तो एक रूप के बंद करें उसके बार में चच्चा करने पर एक एक वेक्ती आपका एक एक राय बता देगा तो बच्चों हम आप तक विशे प्रवेश और उस्देश के बार में जानकारी लिए हैं तो अगला पाट, अगली तक्षा, अगली तक्षा में आपकों बताएंगे तो धन्यवाद पुच्ची ना कोई नमाचे बुदू